हेलो फ्रेंस नमस्कार मेरा केस ठाकूर आपका हैबिट एजूकेशन यूटूब चैनल पर बहुत-बहुत स्वागत करता हूं तो दोस्तों यह आज का वीडियो बहुत इंपोर्टेंट होने वाला है क्योंकि यह संबंदित है बजट से तो बजट 2020-2021 के बारे में हम पढ़े ठीके जी तो मैं उमीद करूंगा कि आप सभी इस वीडियो को एंड तक देखेंगे और लावान भी थोएंगे ठीके जी तो जो यह स्टार्ट करते हैं हम वजट तो आप जानते हैं कि बारशिक वजट जो पेश किया जाता है सरकार के द्वारा वो क्यों किया जाता है 21 से संबंदित है तो जलिए सबसे पहले थोड़ा सा बजट के इतिहास के बारे में जानते हैं कि बजट क्या है कहां से इसकी उत्पत्ती हुई और क्या-क्या प्रावदान है ठीके जी तो आप जानते हैं सभी कि यह जो बजट शब्दर है यह बजट शब्दर फ्रेंच भ भाशा के बोगेट शब्द से लिया गया है अगर हम संभी धान में देखे तो आप जानते हैं संभी धान में बजट शब्द का वर्नन नहीं मिलता है और संभी धान में वरनित है वार्शिक वित्या विवरन का उलेक मिलता है अगर हम आर्टिकल की बात करें कि कौन से राजकोशय निती का लेखपत्र होता है जो क्या किया जाता है प्रस्तुत किया जाता है किसके द्वारा बित्मंत्रिय बित्सचीव के द्वारा ठीक है जी और आप जानते हैं कि राष्टपती की सहमती से इसको पेश किया जाता है बित्मंत्री के द्वारा और संसद में ये धन बिध्यक के रूप में पेश किया जाता है कि इसको बजट को संसद में धन बिध्यक के रूप में पेश किया जाता है ठीक है जी और आप जानते हैं 110 आर्टिकल के तहत धन बिध्यक आपने पढ़ा भी होगा एक सो आर्टिकल एक सो टेन के तहट जो है इसको प्रस्तूत किया जाता है और एक सो दस अनुछेद में ही ये धन बिधर का आता है ठीक है अगर आपने एक नाम सुना होगा फाइनस बिल फाइनस बिल क्या होते है कि इस बिल में जो पुराने कर होते हैं उनको हटा दिया जाता है और नए करों को लागू किया जाता है और इसका प्राभधान हमारे आर्टिकल 117 में मिलता है ठीक है जी और आप जानते हैं बहुत इंपोर्टेंट है फाइनस बिल ठीक है जी और नेक्स्ट अगर हम बात करें कि इसी बजट के क्रम में एक वजट का नाम आपने सुना होगा बजट बहुत से प्रकार के वजट है पर्फॉर्मेंस बजट होता है एक जीरो वजट जिसको संसेट वजट भी बोलते हैं ठीक ही तो बहुत इंपोर्टेंट है और इससे सं अनक माना जाता है अगर हम बात करें सबसे पहले संसेट बजट का प्रयोग किस ने किया तो अमेरिका ने इसका सबसे पहले प्रयोग किया था और कब इसका प्रयोग किया था तो 1973 में इसका प्रयोग सबसे पहले कहां पर हुआ था अमेरिका में हुआ ठीक है जी अगर हम भ भारत में इसकी शुरुवात 1988 में हुई थी और सबसे पहला जो राज्या वो कौन था जिसने इसको लागू किया था ठीक है आप जानते हैं सबसे पहला आंध्रा परदेश आंध्रा परदेश में सबसे पहले संसेट बजट या जीरो बजट जो है लाग हुआ था ठीक है अब कुछ एक बजट से समधित कोश्चन है ना जो बहुत इंपोर्टेंट है ठीक है अभी हम बात करेंगे इसके जस्ट अभी करंट की बरतमान में जो बजट पेश किया गया 2021 में तो उससे पहले थोड़ा सा इस प्रोफेसर फिलिप के द्वारा रखा गया जो कहां के थे ब्रेटेंट से ठीक है अगर हम भारत की बात करें तो भारत का जो पहला बजट है वो कब रखा गया 1860 में रखा गया और जेम्स बिलसम ने सबसे पहले इसे रखा ठीक है जी उमीद करता हूँ कि आपको हर एक सिपफाथ का पहला बजट किस ने रखा तो आप सभी जानते हैं कि 1947 में पी के सarmक्म शिटी के द्वारा ये वजट रखा गया सबसे पहले स्वतंत्र भारत का पहला जो वजट था 1947 और PK शर्मुकम 60 के द्वारा रखा गया ठीक है नेक्स्ट अगर हम बात करें कि पहला गंतंत्र बजट है ये किसने रखा तो आप जानते हैं 1950 में ये जौन मंथाई द्वारा पेश किया गया था और नेक्स्ट अगर हम बात करें कि भारत में सबसे जादा बार बजट किस ने पेश किया तो मौररजी दिसाई ने सबसे जाला बार भारत में बजट पेश किया अगर हम बात करें कितनी बार इन्हों ने पेश किया तो आप सभी जानते कि गटना गटी और उनसे समंदित हमने कोशिन भी देखे अब बात करते हैं हम 2020 और 2021 के बजट की बात कि इसमें क्या क्या प्राब्धान किये गे सरकार के द्वारा कौन-कौन से योजनाय लाएगी है ना और किम-किम क्षेत्रों के लिए कितना पैसा अवंटित किया गया ठीक है और इसमें हम देखेंगे कि हमारे भारत को आये कहां से होती है और हमारे भारत से पैसा जाता किस-किस क्षेत्र में है ठीक है तो सारी जानकारी हम यहां लेंगे आपसे उमीद है कि आप इस वीडियो को लास तक देखेंगे और इससे लाभान भी तो होएंगे ठीक है मेरी बातों को ध्यान से सुनना है और अपने कानों तक जाने देना है ठीक है जी यही उमीद आप लोगों से करते हम तो चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट पॉइंट अगर हम देखें कि एक फरवरी 2020 को बितमंत्री निर्मला सीता रमन ने 2020 का जो बजट था उसको पेश किया ठीक है जी कब किया? एक फरवरी 2020 को ठीक है जी? और down point अगर हम देखें कि दूसरी बार बजट पेश करने वाली पहली महिला बितमंत्री बनी कौन? निर्मला सिता रमन ठीक है जिनोंने 2020 में बज़ट पेश किया, दूसरी महिला वनी में, ठीक है, दूसरी बार इन्होंने बज़ट पेश किया, लगातार दूसरी बार, ठीक है, नेक्स अगर हम पॉइंट की बड़ करें, कि बज़ट 2020-21 पेश करते समय, निर्मला सितारमन ने तमिल कभी, तिरु बलूर की कविता सुन नेक्स अगर हम बात करें, पॉइंट की, तो इन्होंने भारतिया इतिहास का सबसे लंबा बजट भाषन दिया, जो कितने टाइम का था, दो घंटे चालिस मिनट का, ठीक है, वरी इंपोर्टन, नेक्स पॉइंट की हम बात करें बजट में, तो आप जानते हैं, इन्होंने कि इसका रिकॉर्ड तोड़ा, जो दो घंटे चालिस मिनट इन्होंने भाषन दिया बजट पे, तो इससे पहले का जो रिकॉर्ड था, वो था जस्वन्त सिंग का, जस्वन्त सिंग ने दो घंटे तेरा मिनट का बजट भाषन दिया था, जो किसने ब्रेक किया, निर्मला सित जो हमारे क्या है बितमंत्री ठीक है नेक्स अगर हम बात करें कि बजट 2020-21 का जो थीम था वो थीम क्या था इजी ओफ लिविंग जीवन यापन में असानी पर ये बजट अधारित था ठीक है अगर नेक्स बात करें हम कि इस बजट में तीन चीजों पर विशेश ध्यान दिया गया सबसे पहली चीज महोतवा कांशी इंडिया दूसरी चीज एकोनोमिक डॉलपमेंट और तिसरी चीज जीमेदार समाज जीमेदार समाज ठीक है तो इन तीन चीजों पर विशेश ध्यान दिया गया हमारे बजट 2020-21 में थे ठीक है नेक्स अगर देखें हम कि बित वर्ष 2020-21 के लिए आर्थिक विकास की जो दर है वो 10% रहने का अनुमान है ठीक है जो 20-21 की आर्थिक विकास द वर्ष 2020-21 में GDP है इसमें 6.5 की ब्रिधी का अनुमान है 6.5 की ब्रिधी का अनुमान लगाया गया है अगर नेक्स टाम बात करें बजट में कि बजट 2020-21 के अनुसार भारत की अर्थ विवस्ता दुनिया की पांचुई अर्थ विवस्ता बनी है ठीक है ना और आप जानते ह है कि जो विश्व की सबसे बड़ी पांच अर्थ विवस्ता हैं जिन मैंसे सबसे नंबर वन पर है USA और आप जानते हैं USA 21.4 ट्रिलियन डॉलर की अर्थ विवस्ता है दूसरी अगर बात करें चाइना की तो चाइना आप जानते हैं 14.1 ट्रिलियन डॉलर और जैपान की 5.2 ट्रिलियन डॉलर और जर्मनी की बात करें तो 3.9 ट्रिलियन डॉलर अगर हम भारत की बात करें तो 2.9 ट्रिलियन डॉलर की अर्थ विवस्ता है ठीक है जी नेक्स अगर बात करें कि भारत ने भारत ने दो हजार पचीस तक अपनी अर्थ विवस्ता को 5 ट्रिलियन डॉलर बनाने का लक्षे रखा हुआ है ठीक है कब तक दो हजर पत्जिस तक ठीक है नेक्स्ट अगर हम पॉइंट की बात करें तो आप जानते हैं कि बजट 2021 में इंजिनियरों को रोजगार देने के लिए रोजगार देने के लिए एक साल की ट्रेनिंग और इंटर्णशिप दिलव करें कि 20 21 बजट के सरकार में ल आई सी इंस्ट एक्ष दारी बेचने की घोशना की है तीक है लाइन लाइसीट इंस्ट के तहत स्टार एक्सचेंज के जरिए स्टार्ट एक्सचेंज के जरिए आई IDV, bank की पुझि बेची जाएगी, start, stock, sorry, stock exchange के जरिए, IDVI, bank की पुझि बेची जाएगी, ठीक है, very important point, ध्यान में रखें, next अगर बात करें, कि bank में जमाराशी का बीमा कवर एक लाख से बढ़ाकर पांच लाख किया गया है, बैंक में जमाराशी का जो बीमा कवर है एक लाग से बढ़ा कर इसको पांच लाख कर दिया गया है अगर हम नेक्स्ट इस बजट में पॉइंट की बात करें तो आप जानते हैं कि इस बजट में पांच नए स्मार्ट सेटी बनाने का परस्ताब आया और अगर अगला पॉइंट देखें तो बीस इकिस के बजट में रांची में जन जातिया संगरहलया बनाने का परस्ताब भी आया जार्खंड रांची आप जानते हैं जार्खंड की राजधानी रांची में जन जातिया संगरहलया बनाने का परस्ताब आया नेक्स्ट अगर हम पॉइंट की बात करें तो आप जानते हैं कि दो धर 20-21 के बजट के तहट पांच राज्यों में पूरा तात्विक स्थलो के संगरहल्य को विक्सित किया जाएगा और आप जानते हैं ये पांच राज्यों कौन कौन से हैं कहां कहां पर किया जाएगा पूरा तात्विक संगरहल्यों को विक्सित किया जाएगा अगर हम नेक्स्ट बात करें तो आप जानते हैं बजट 2020-21 के तहत़ दिल्ली मुंबई एकस्प्रेश बे का काम जो है दो हजर तईस तक पूरा करने की बात गही है जो दिल्ली टू मुंबई एकस्प्रेश बे है उसका काम दो हजर तेस तक पूरा हो जाएगा ये बात 2020-21 के बज़ट में की गई है ठीक है जी नेक्स अगर हम पॉइंट की बात करें तो आप जानते हैं कि 2025 तक 100 नए एरपोर्ट शुरू करने की घोशना की है इस बज़ट में 2025 तक 100 नए एरपोर्ट शुरू करने की घोशना की है 2020-2021 के पहत और आप जानते हैं कि बजट 2020-2021 में तेजस की ही तरह 1500-150 प्राइवेट ट्रेने चलाने की परस्ताब भी रखा है ठीक है जी और आप जानते हैं कि इसी बजट में 550 रेलवे स्टेशनों पर वाइफाई सुभीदा शुरू करवाने की बात भी कही है और नेक्स अगर हम बात करें कि किसानों की जो जल्दी खराब होने वाली फसल है उसको बेचने के लिए एक योजना आरंभ की गई है जिस योजना का नाम है किसान रेल की शुरूआत की गई है किसानों की जो फसल है वो खराब ना हो नेक्स अगर बात करें कि क्रिशी उत्पादों को जो क्रिशी उत्पाद है उनको रास्ट्रिया और अंतर रास्ट्रिया तक पहुचाने के लिए क्रिशी उडान योजना की शुरुवात की गई है क्रिशी उडान योजना की शुरुवात जो इसी वजट के तहत हुई है और आप जानते हैं कि वजट 2021 में प्राकृतिक गैस पाइपलाइन ग्रिड को 16000 किलोमेटर से बढ़ाकर 27000 किलोमेटर किया है very most important next अगर हम बात करें इस बजट में तो 2014 से 2019 तक भारत में 284 million dollar FDI आया है ठीक है न 2014 से 2019 तक भारत में कितना FDI आया है 284 million dollar next time हम बात करें कि बजट 2021 में कर के लिए नए slabs जो जोड़े गए हैं वो क्या क्या हैं तो देखते हैं हम नई कर पर ना लिको कि कहां पे कितना पैसा किस क्षेद्र में कितना tax है न तो आप जानते हैं कि 5 लाग से कम आए तो इस पर टेक्स 0 है ठीक है 0% 5 से 7.5 लाग 5 से 7.5 लाग तो यहां पर 10 परसेंट टेक्स लगेगा और आप जानते हैं 7.5 से 10 लाग तक 15 और आप जानते हैं 10 से साथे 12 लाग 12.5 लाग तो 20 परसेंट टेक्स और आप जानते हैं 12.5 से लेके 15 लाग तक यह 25 परसेंट थेगे जी हम देखें इसी में कि 15 से लेके 20, 22, 25 जितना भी 15 से जादा अगर हो तो 30 परसेंट यहां पर करपनाली का प्रावदान है नेक्स लेकर हम बात करें कि 20, 21 के अनुसार दूध प्रसंसकरं की क्षमता को बढ़ाने का जो लक्षे 2025 तक रखा हुआ है कि इसको दुगना करेंगे हम जो दूध प्रसंसकरं की क्षमता को 2025 तक दुगना करने का लक्षे रखा गया है इस बजट के दूरान और नेक्स लेकर बात करें हम 20, 21 के अनुसार मतस्य उत्पादन 200, 22, 23 तक करने का लखषे रखा है इस मतस्य उत्पादन को 200, लाक तन तक करना है कब तक 22, 23 तक 2022-23 ठीक है जी नेक्स अगर बात करें हम कि इस बजट 2020-21 के दोरान कुछ महतोपुन योजनाएं चलाई गई जिनकी चर्चे हम करेंगे तो आप जानते हैं सबसे पहली जो योजना निर्वी की योजना निर्वी की योजना वेरी इंपोर्टेंट कोशिन अभी एक्जाम में आया था आप जानते हैं तो ये जो है निर्यात को बढ़ावा देने के लिए चलाई गई नेक्स अगर बात करें बिवाद से बिश्वाश योजना बिवाद से बिश्वाश योजना तो मुके मुकदमे वाजी में कमी लाने के लिए योजना चलाई गई मुकदमे वाजी में कमी लाने के लिए नेक्स अगर बात करें पी एम कुसुम योजना पी एम कुसुम योजना की बात करें तो आप जानते हैं केरोसिन और केरोसिन और सोलर पंप की निर्भरता को दूर करने के लिए ये योजना चलाई गई नेक्स अगर बात करें 20-21 के अनुसार क्रिशी सेक्टर के लिए 16 सुत्रिया एक्शन प्लान की घोशना की गई very most important 16 सुत्रिया एक्शन प्लान की घोशना 2021 के बजट में क्रिशी के लिए ठीक है जी नेक्स अगर हम पॉइंक की बात करें तो 2021 के अनुसार 2020-21 बजट के अनुसार जो भारत में 100 पानी की समस्य से जूज रहे जिले हैं देश में 100 जिले हैं जो पानी की समस्य से जूज रहे हैं उनका निरान करने के लिए यहां बात कही गई उमीद करता हूँ कि आपको सभी point समझ आ गए होंगे, तो अभी next time बात करते हैं कि भारत में पैसा कहां से आता है, किस क्षेतर से कितना percent आता है, और किस क्षेतर में कितना percentage आता है, very most important, तो आप जानते हैं कि जो रुपे आता है भारत में, सबसे पहला point रिन भीन पुणजी प्रापती, है ना, रिन भीन पुणजी प्रापती कितनी होती हमें, 6% और आएकर कितना percent हमें प्रापत होता है, 17% और आप जानते हैं केंदरिया उत्पादन शुनक से हमें कितनी प्रापती होती है, पैसे की तो 7% और निगम कर, निगम टेक्स कितना? 18% आता है और माल और सेबा कर तो ये 18% आता है और उधहार और अन्यत देता है कितना परसेंट देते हैं तो 20% देते हैं अगर हम राजस्वटेक्स की बाद करें राजस्वकर की बाद करें तो आप जांते हैं 10% यह आता हैção अगर सीमा करकी बात करें तो चार परसेंट जो जाता हैं अगर हम हम अब रुपे जाता कहां है हमारा कि सबसे पहले बात ěूरा यह जो पैंशन तई हैं बहुत सबड़ाई पैंशन जयाता हैं Next अगर बात करें हम केंदरिया प्रयोजित स्कीमेacies केंदर सरकार के द्वरा स्कीमे चलाई जाती है उन में 9% पैसा वहाँ से जाता है तो उसमें 6% पैसा जाता है अगर डिफेंस की बात करें तो डिफेंस में 8% जाता है ब्याज भुकतान की बात करें तो आप जानते 18% ब्याज भुकतान में जाता है next करो और शुलकु में राज्य का हिस्सा करो और शुलकु में राज्य के हिस्से की बात करें तो इनके लिए कितना पैसा जाता है 20% है ना नेक्स अगर बित आयोग तो था अन्या अंतरन की बात करें जो बित आयोग और अन्या अंतरन की बात करें तो इसमें 10% जाता है और फिर जो एक्स्ट्रा खर्चे अन्या खर्चे हैं अन्या बैय हैं उनमें भी 10% जाता है तो ये था हमारा बजट में कि कहां से हमें आया और कहा पैसा गया ठीक है जी तो next बात करते हैं हम कि बेज 21 वजट के अनुसार जो है किस मंत्राल्य के अवंटन में सबसे अधिक बृधि देखी गई है very important तो ये बृधि देखी गई है संचार मंत्राल्य के अवंटन में ठीक है जी इसको सबसे ज़ादा आवंटित किय आगे नेक्स अगर हम बात करें 20-21 के अनुसार सबसे जादा सबसीडी फूड में देने का प्रावधान किया गया है सबसे जादा सबसीडी किसमें मिलेगी फूड में ठीक है नेक्स बात करें कि बजट 20-21 के अनुसार लड़कियों का नमांकर तो आप जानते हैं जो प्राथ हम एक स्तरकी अगर बात करें तो आप जानते हैं 59.7 परसेंट जो है नामंकित होई है ठीक है तो नेक्स अगर बात करें हम 2020-21 में divided distribution tax को जो है खतम कर दिया divided distribution tax जो है समापत कर दिया very important नेक्स देखें कि budget 2020-21 के अनुसार बागवानी को प्रोत्साहान करने के लिए सरकार ने one product one district का समर्थन किया है ठीक है जी one product one district का समर्थन सरकार के द्वारा किया है नेक्स अगर पॉइंट की बात करें कि 2020-21 के अनुसार भारत का करज GDP का 48.7% हो गया है ठीक है जी 2021 के अनुसार जो भारत का करज है वो कितना GDP का कितना परसंट है 48.7% तो बहुत बड़ी amount है नेक्स अगर बात करें हम 2020-21 के तहट अंतरास्ट्रिया बुलियन एक्सचेंज गुजरात के गिफ्ट शहर में स्थापित किया जाएगा ठीक है जी कहां पर बुलियन एक्सचेंज गुजरात के गिफ्ट शहर में स्थापित किया जाएगा नेक्स्ट अगर बात करें हम कि बजड के अनुसार कुछ अन्या लक्षे रखे गए हैं तो आप जाते हैं टीबी को खतम करने का लक्षे दो हजार पच्चिस नेक्स्ट अगर बात करें बूसेलोसिस बीमारी को खतम करने का लक्षे तो दो हजार पच्चिस और नेक्स्ट अगे होंगे अगर में बात करें कि भेड बक्रियों में पेस्टे पेटिस रुमिनेंट बीमारी को खतम करने का लक्षय भी कब तक का रखा हुआ है करोड रुपए जो है इसके लिए दिया गया अगर स्वास्थे की बात करें तो 69,000 करोड रुपए की राशी इसके लिए अवंटित की गया अगर हम बात करें नल से जल योजना के लिए तो 3.6 लाग करोड रुपए इसके लिए दिया गया और आप जानते हैं जल जीवन मिश के लिए 11.500 करोड रुपे इसके लिए अवंटित क्या गया अगर हम next point की बात करें कि नवीकरनिया उर्जा क्षेतर के लिए 20,000 करोड रुपे की राशी का प्रावधान है next अगर हम बात करें कि वायू पुर्दूशन के निवारन के लिए ये 4,400 करोड का अवंटन है next अगर हम देखें कि स्वाच भारत मिशन के लिए तो आप जानते हैं 12,300 करोड रुपे का प्रावधान है next अगर हम कोशल विकास के लिए देखें तो आपको पता कि 3000 करोड रुपे की राशी इसके लिए रखी गई है अगर हम और योगिक विकास की बात करें तो और योगिक विक पोशन कार्यक्रम के लिए जो पैसा है वो 35,600 करोड रुपे की राशी पोशन कार्यक्रम के लिए रखी गई हैं अगर हम SC के कल्यान के लिए बात करें SC के कल्यान के लिए 85,000 रुपे की राशी का प्रावधान है अगर ST के कलियान की बात करें तो आप जानते हैं 53,700 क्रोड रुपे की राशी ST के कलियान के लिए रखी गई है तो नेक्स्ट अगर हम बात करें कि महिलाओं से जुड़ी हुई योजनाओं के लिए 6,600 क्रोड रुपे की राशी है तो ये थी पूरी बजट में प्रमुख कुछ बाते जिनको हमने बहुत अच्छे से देखा तो उमीद करता हूँ कि आपको ये सारी चीजे समझा गी होगी अगर इन पॉइंटों को आपने अच्छे से देख लिया तो आप बहुत से कोशनों को टिक कर सकते हैं अभी आगामी प्रिक्षाएं होने वाली है और ये बजट टॉपिक बहुत महुत पुर्ण है हर प्रिक्षा में यहां से कोशन आता है और आप जानते हैं कि अब ये बजट और इसके बाद का जो वीडियो आएगा वो आर्थिक सर्वेक्षन से होगा तो उमीद करता हूं कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा अगर वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को जाद से जाद शेयर लाइक और सब्सक्राइब करें आपका बहुत बहुत धन्यवाद थेंक्यू